भाईओ नमस्कार भाईओ आज मेरे पे अचनक फोन आया अनिल भाई का ये चोड़ा उठा रहे हैं अपने खेत के साइड में इन्होंने चोड़ा गेर रखा था और आज ये चोड़ा उठा रहे हैं तो इनका फोन आया कि अधिक वुर्यकु आओ और ये आज नई चीज दिखा रहा है और आप भी बताई हो कि आपने कभी ये चीज देखी है ये नहीं और इस तरीके से किसानों के साथ चोड़े में ये खाद में ये चीज निकलेगी तो किसान तो बिल्कुल पठ हो जाएगा वेकार हो जाएगा तो जैसे ही इन्होंने आज चोड़ा निकालना चलू करा तो इस चोड़े में इतनी ज़्यादा गिंडार निकलने लगी बहुत ज़्यादा वाइट ग्रब बहुत ही ज़्यादा है किसान भाई ने पहले भी डेंटोट सु भी गे रही है थायो में था जाम भी गेरी है लेकिन जैसे ही इन्होंने आज चोड़ा उठाना चलू करा इसमें बहुत ज़्यादा वाइट ग्रब निकली और वाइट ग्रब आपने भी ऐसी कदी नहीं देखी उने कि जैसे हम आज दिखाऊंगा बहुत ही ज़्यादा मोटी और लंबी और जैसे जैसे यह चोड़ा निकालना है इसमें निकल लई है पहले मैं दिखाता हूँ इधर बहुत ज़्यादा थी दिखाई और लाओ इधर बहुत ज़्यादा है देखो अभी दिखाएंगे बहुत ही ज़्याद है वाइट ग्राफ है कि देखो और रही और रही और रही और रही और रही और देखो भाई यो क्या है यो कि देखो भाई यो कितनी मोटी गिनार है वाइट ग्राब ने डैन टोड़ सु गेल लो और थायो में तक जो गेल लो हर साल गिरती है यह देख लो और यह बहुत ही जाद है कुछ ठड़क पर फैक दिया अभी तो मैं इसका यह अभी तो टेलर है पिक्चर तो अभी बाकी है अगर किसान के खेट में यह फूट में चोड़े में इतनी जादा है अगर खेट में हो गई जोड़े की साथ फैल गई तो क्या होना है किसान तो विल्कुली बेकार हो जाएगा और अब ये ये डर्वी रहे हैं कि अब इस चोड़े का क्या करें लेकिन इस इन्हें गिंडारों को निकाल निकाल के ये अपने खेट में चोड़ा फैला रहा है और बात को एक दम से दुभाई गेरेंगे देखो कितनी ज्यादा निकल नहीं है भी बहुत ही ज्यादा, मामला खराव कि तो भाई ओंब भी बताए आप ने कहीं इतनी जानकारी दें कि हम इसका निदान कैसा करें देखो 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 यह रहीं बहुत ज्यादा गिनार मोटी मोटी छोटी गिनारे तो बहुत देखिए लेकिन इतनी मोटी हमने भी ने देखिया आज लो और इसका गिनारों का विल्कुल हसर है हसर बुरा देखो यह निकलने पर यह इस चोड़े में आई कैसे हैं यह भी बताएं आप मुझे हम तो सब फेलोगा इसके सामने देखो यहां एक सिंबल का पेड़ है और एक सिस्सो का है देखिए सिस्सम का और साइड में भी है और इधर भी है है और यहां थोड़े से कोने पर सभी किसान भाई गेड़ती है चोड़ा या खाद कि देख लो कि वाइट ग्रब ने पिछले साल बहुत आतंक मचाया था लेकिन इस बार तो इतना ज्यादा देखो इतनी मोट सीजन भी नहीं और इतनी किसी नहीं किसी नहीं आप नहीं देखी है और इसका देखो देंटोट सुगे रोगे हाँ ना डेंटोट सु सबसे बहुत बढ़िया लेकिन देखो आप इसमें क्या होता है कोई भाईयों नई दवाई हो तो भी जरूर बताई कमेंट में या फोन पर संपर कर लें हाँ और महंगी भी बहुत देंटोट सु बच्चे भी बहुत निकलना है यह बच्चे कैसा चट्टोगे बच्चे ता यह सेरे खेता जनू जाएंगे जाए रहे की करहें फिर ना इसमें ऐसा जी कम करो तुसी देंट तोट सु लाएक है और एस तसलेच गेर दो सुद्री दवाई हां है मरें यह नी मरें यह देखे की हूँ कुस तर रिजल्ट निकलू गाई है हां मन्नी तो चाहिए एक कम करो तसलेच कुछ निकाल का दूसरे तसलेच करो और 21 गेरो थायो मैं था अग्जान दवाई जो स्लेच पिरो अंदी है अरे ना भी मारता यह न मरती थक गेजी जो दर न ठोने रहा है तरीकी बहुत जा लेकि ना रहा है बेजा है कुछ असर ही है हसर है मोटी मोटी तो यह चाड़नी है अब बच्चे जो जा रहे हैं खेत में उनका क्या हो बहुत निकलेंगी मुझे तो ऐसा लग रहा और भी किसी के खेत में होएंगी तो यह तो बहुत जादा निकलेंगी कि इस सामरेक दवी होई है उत्ता आन लगा जरू गिंडार दा है डैन टोड़ सो गेननी पड़ो समनू अरे मंगाई है यार जुभाई एस पानी पर गेर दो डैन टोड़ सो तो भाईयो जरूर बताए कमेंड में करके ठीक है भाईयो नमस्काल